आप सभी को जय मसी की प्रभू, आप सभी को बताशिस दे आज बहुत से लोग इस बारे में जानना चाहते हैं कि हम पवित्र जीवन जीए तो जीए कैसे ऐसा हम क्या करें कि हम प्रभू की पवित्रता इस अच्छाई खराई में चलते जाएं अगर कोई विश्वासी व्यक्ति कोई बप्तिस्मा लेता है या कोई नया इंसान प्रभू पर भरोसा रखता है चाहे उसने बप्तिस्मा लिया है या उसने नहीं लिया है लेकिन जब वो नया है चाहें उसने पवित्र आत्मा का धान पाया है प्रभू में आने के बाद या नहीं पाया या उसने प्रभू में आने के बाद वब्तिस्मा लिया है या नहीं लिया या वो नया है है ना तो ये तीन कर्णिशन है तो अगर वो मन फिराया हुआ व्यक्ति भी अगर वो पवित्र जीवन जीना चाहता है तो वो जी सकता है प्रभू के बजन को जानने के दोरा तो हमें ऐसा क्या करना चाहिए देखो अगर एक छोटी सी भेड़ है अगर उस भेड़ को चारा नहीं मिलेगा तो वो भिमार पढ़ सकती है कमजोर पढ़ सकती है उसकी हलत खराब हो सकती है वो मर भी सकती है और दूसरों के लिए भी नुक्सान का कारण बन सकती है या दूसरों के लिए भी घात का कारण बन सकती है दूसरों के लिए भी मरी फिलाने का कारण बन सकती है है ना तो वह में जानना है कि हुआ ऐसा करे क्या देखो प्रबु आज हमें बताना चाहता है इस बात को लेकर आज बहुत से लोग जीना चाहते हैं पवित्र जीवन लेकिन मुह के गलत शब्द बंद नहीं हो रहे हैं गलत विचार बंद नहीं हो रहे हैं गलत कहना बंद नह करना है। देको जांच में जब हम अपने आपको देखते हैं न तो अपने आपको खाली पाते हैं, पहली बात यह निकल कर आती है, सबसे पहला मैंने टाइम वेस्ट कर दिया, दूसरा दुनियावी वस्तूओं में मैं लगा रहा, तीसरा, मैं फाल्तू के कामों में, टीवी सीरियल में फोटोस वीडियोस एल्बुम्स में ये दुनियावी बात वारतलापों में हजी रठे वाली बातों में गलत विचार में गलत काम में गलत संगती में मैं अपना समय वेस्ट किया चौथा समय होने के बाद भी मैं प्रभू के साथ संगती में नहीं बैठा इसके साथ साथ हम यह भी चीज़ देखते हैं कि आज हमारे पास पूरा दिन है कि आज हमने प्रभू के लिए कुछ काम किया ही नहीं ना तो भीज बोने का सुसमाचार सुनाने का ना तो हमने किसी प लिए कैसे कर पाएंगे तो एक नया विश्वासी जब एक प्रभु को जानता है तो सबसे पहले इसको क्या करना है देखो ये कुछ ऐसी बाते हैं जो आप लोग जानते भी हो लेकिन हर चीज के डिसिप्लेन एक तरीका होता है तरीके से किया जाये तो बहुत पैस्ट और अब हमें ये जानना है कि हम ऐसा करी किया जिसके दौरा हम पवित्र जीवन जी सके देखो एक शुरूआत है यह जिन भी आपको बड़े बढ़े बदलावों को देखोगे सबसे पहला लेखो आप इस बात का ध्यान रखना कि बहुत सारी चीजे आपको रोक सकती है पवित्र जीवन जीनने के लिए जया वो शब्दों के द्वारा हो चाया कुछ वस्तू के द्वारा हो चाया कोई व्यक्ति के द्वारा हो चाया कोई प्रानी हो चाहे को आपका नौकर बिजनेस वो काम दंदाओ कुछ ऐसी चीज है जो आपको क्अ प्राथना करने के लिए रूख सकती यहां तक कि आपका शरीर भी जो आपको अपने वश्न में कर सकता है आत्मा तो चाहती है कि संगति करें रात-बend नहीं करें सुभे बड़े-बड़े काम करें पवित्ताई का जीवन जी लेकिन इस शरीर अब भीलाशों में फशाकर पाप में डाल जबता है या तो सुझा या सोचा या तो तो हमें इस शरीर पर जय पाने के लिए कुछ ऐसे काम करने है क्योंकि शरीर पर मन लगाना तो मृत्यु है और लिकाए संसार से प्रेम करना तो परमेश्वर से बैर करना है तो ये दो से तीन बातें में खास कर दियान रखनी है सबसे पहला हमें उप्वास में आना जरूरी है, चाहे हम 15 मिनट कर रखे, चाहे गंटे कर रखे, चाहे नो गनटे कर रोगे, चाहे motivation जहे आपको अगवाई हो रही है, जितना आप रख सकते हो तरह, यह नहीं कि जबरदस्थी नहीं करना है, जबरदस्थी नहीं है, यह नह हो गई पेट दर्द हो गया सरदर्द हो रहा है इस प्रकार का उपवास नहीं मागता है प्रभू के कहने का मतलब उपवास यह है कोशिश करने अपनी तरफ से निराहार जब तक आप आपसे राजा लेकिन इसके सासाथ आपको अपने जुबान पर नियंतरण करना है भी बना कर रखनी है चाहिए आप आदे घंटे का उपवास रखो वो भी खुदा ग्रेंड करेगा अगर मैं एक साल का उपवास रख रहा हूं लेकिन मैं अपने मूह से बुराई पाप गलत और गंदे काम गलत विचार गलत काम गलत शब्द दूर नहीं कर रहा हूं तो प हमें अपना कर देखना मुझे मालू मैं एक गंटा आदे घंटे के उपवास रखे है प्रभु के बड़े बड़े चमतकारों को मैंने देखा है जिन जो काम महीनों मे Championship शाल में वह ता वह काम प्रभू ने कुछ घंटों में की जह दुरूर है हमें उपवास रखना जरूरी है जब भी आप उपवास रखते हो तो अपनी कमजोरी के लिए अपराटना करो जब भी आप उपवास रखते हो अपने शब्दों पंडियांतरन करो जिसके द्वारा पवित्र जीवन जीने में आपको साहता मिलेगी जब भी आप उपवास रखते हो तो अपने मुखे शब्दों को थोड़ा ही रखो जितना पूछचा है उतना बताओ वो भी सही शब्दों में हजी रटा करते नहीं बुरा ही करते नहीं, दोस लगाते नहीं जब भी आप उपवास रखो तो बुरी संगती से दूर रहो, जब भी आप उपवास रखो, तो आप पवितर जीवन जीने की कोशिश करो, जब भी आप उपवास रखो, तो वचन से अपने आपको बरो, पहला काम है उपवास रखना, दूसरा है प्रभु का वचन पढ़ना, वचन से अपने आपको भरन हो सके तो प्लीज यह कोशिश करो कि जब भी आप सुबा उड़ते हो तो सबसे पहले चोटी सी प्रात्ना करो सबसे पहला शब्द प्रभु से बोलने की कोशिश करो जाहें अगर थोड़ा सा लेट भी हो गए यह आप नहीं भी बोल पहले लेकिन कोई बात नहीं थोड़ी द इतना तो हम कर सकते हैं इसके बाद एक वचन पढ़कर अपनी शुरुआत करनी है छोड़ाजा वचन पढ़के फिर उसके बाद आप अपने रोज मर्रा की काम जैसे आप करते वचन के अनुसार अपने आपको प्रभु के अनुसार चलाना है और दूसरा जब भी आप रात को सोते हो सोने से पहले आप प्रार्तना करके सो अराधना करके सो उसकी स्तूति करके सो उसके साथ समय बिता के सो दीरी दीरी करके आपका अपना टाइम बढ़ाते जाओ 15 मिनट आदा गंटा 25 मिनट दीरी दीरी करके 20 मिनट 30 मिनट 40 मिनट 50 मिनट दीरी दीरी करके आपका सम को लेकर या आत्मिक रूप में भी आपको परिशान कर रही थी न तो वो चीज़े दिरी-दिरी देखो आपको जाती भी नजर आएंगी जैसे आपका प्रात्ना अराधना और आत्मा का जीवन बढ़ता जाएगा तो गंदगी वाला जीवन गंदी बाते विचार वेभार और काम जंगती ऐसे सिच्वेशन से आपके जिनने के से दूर होती जाएगी क्यों कि जब आप परमेशर की उपस्तिती में चलोगे तो प्रभू आपको अपना सहरा देगा अपना हाथ देगा अपना छुटकारा देगा प्रभू अपनी सामर्थ देगा आपको बचन से आपको पवित्र आत्मा बतलाता जाएगा कि इस समय क्या बचन आपको बोलना आपको पता भी नहीं चलेगा जेलो को कुईसी नहीं सिखाया चेलो को सिखाने वाले सिर्फ पवित्र आत्मा है, ध्यान रखना जो पवित्र आत्मा आपके और मेरे जिंदगी में काम करते हैं, लेकिन हमने उनके साथ अच्छा रिष्टा नहीं बनाया है, पवित्र आत्मा के साथ अच्छा रिष्टा बनाने के लिए हमें प्रभू की ब प्राटना करना जब आप अपने आपको वचन से भर लोगे अगर आप रोज भी एक वचन याद करो रोज भी वचन पढ़ो या एक चैप्टर पूरा एक अध्याय नीती वचन का तारीक के साब से पढ़ो तुप परमेश्व जच में आपको बहुत आच से बढ़ाएगा किस तरीके से कब कब क्या डेसीजन लेना है कैसे चुनाप करना है कैसे बचना है कैसे रुकाबटो को खतम करना है कैसे युद लड़ना है कैसे प्राटता करनी है क्या हमें करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए बहुत सारी चीज़े आप नीती वजन के दुआरा भी सीख स लेकिन बख्षक्त वे बात ये है कि हमें अपना समय ब्रबो के वचन में देना है अगर आज दस्मिनट देदिया वचन पड़ने में तो कल पंद्रा मिनट कोशिश करो निकालना पड़ेगा समय बिना निकाले नहीं आएगा कही बार शैतान हमें इतना बिजी करने की कोशिश करता है और हम बिजी हो भी जाते हैं आलनकि उन कामों के दुवरा में कोई अच्छा प्रतीफ़न नहीं मिलता है प्रभू नौकरी बिजनस के बारे बात नहीं कर रहे हैं देखो वो तो हमारी जिम्मेदारिया है लेकिन इसके लाव भी हमारा समय शैतान कितना खाने की कोशिश करता है जो हमारा बढ़ने का समय वो शैतान समय बरबात करना चाता है जो हमारा सीखने का समय प्रभू की संगती में आने का समय वो शैतान चुराना चाता है फाल्तों की चीजों में लगा देना चाता है कि हम प्रभू के वचन प्रकाशन आत्मा में, सामर्त में, विशेक में, डर में, प्रेम में, भरपूरी में गेरे-गेरे भेद और प्रकाशनों में ना वड़ पाई है, शैतान हमसे पहले जानता है इसबात को कि जो परमेश्वर का ज्यान रखेंगे वो ही आप बान कर बड़े बड़े काम करेंगे और यही ज्यान शैतान एक विश्वासी को पाने नहीं देता क्यों क्योंकि लिखा है कि परमेश्वर का ज्यान ना होने से उसकी प्रजान नाश हो रही दियो शैतान इसी हत्यार के दुआरा मतलब शैतान एक विश्वासी को प्रभू की संगती में नहीं आने देता वचन की शिक्षा को नहीं पाने देता बिजी कर देता है या विश्वासी को अगो के विरुद में कर देता है विश्वासी को विश्वासी के विश्वासी के विरुद में विश्वासी को ऐसी परिसेती में डाल देता है कि वो वचन सूनी नहीं पाता है द्यान रखना सबसे पहला उपवास दूसरा अपने आपको वचन से बरना तीसरा है परमेश्वर की संगती में निरंतराने की कोशिश करना जुड़ने की कोशिश करना वचनों से अपने आपको बरना चौथा ऐसी चीज़े ऐसी अभिलाश है ऐसी बात ऐसी situations ऐसी अभिलाश है आप शारीरिक रूप से जो आपको प्रभू के प्रेम से अलग करती है उनके विरुद में आपको प्राटन करनी है और आपको अपने हिश्चे का काम करना है क्योंकि कहते हैं कि करम बिना विश्वास मरा हुआ है लिखा है करम बिना विश्वास मरा और इसके साथ आपको प्रमेश्व के गुणों को प्रकट करना है जो प्रवित्र शास्तर में आपको प्रभू सिखा रहा है उनको अमल करना है कि आज के दिन में जूट नहीं वोलूं आज के दिन में चोरी ना करूं प्रभू आज के दिन में गाली नहीं को आज की दिन मे मेरा समय शेतान चुराने नपाए, फोन, मैं टीवी, सीरिल्स, मैं फोटो, वीडियो, एल्बम से फालतू की चीज़ों में मेरा समय बेस ना होने पाए, मैं कहा रहा हूँ अगर आज गिर भी गएती है न कोई बात नहीं, आप इच्छा रखना, दिल से पश्रताप करना, उठा सकता है, लेकिन जो उठने की इच्छा रखता है, आप रभू, मैं उठना चाहता हूँ, मैं पश्रताप करता हूँ, मैं किर क्या था, तो प्रभू उठाएगा, क्योंकि लिका धर्मी चाहें साथ बार किरे, तब भी वह उठ खड़ा होगा, क्योंकि यहोवा उसे सम प्रभू आपको उठाएगा, यदि आप किर भी गए, प्रभू आज फिर से आपको उठाएगा, जो भी आपकी कमजोरी आएं, उनको एक पेपर पे लिको, उनके विरुद में आपको प्रातना करनी होगी, चाहे वो नीन की आत्मा है, चाहे वो नशे पत्ते की आत्मा है, चाहे हो गलत बात, गलत विचार, गलत वेविचार की आत्मा काम करती है, चाहे है ऐसी संगति आपके जिंदिगी में जो शेतानी है, उन चीजों को बांदने के लिए, उन चीजों को दूर करने के लिए आपको प्रातना करनी होगी, उन चीजों के वुरुद में आपको प्र धित्रोते जाओगे, आप अपने आपको बुराई से दूर करते जाओगे और करेक्ट्शन में आते जाओगे, और पर्वेक्शन में बढ़ते जाओगे, जैसे ऐसे पर्मेशन अपको अपनी सामड से बरेगा, अभिशेक से ताकत से, अनुगुर से, बुद्धी से, ज्ञान से भरेगा और आपकी जरुत भी पूरी करेगा जैसे आप संगती में आते जाओगे जैसे जाद आप उक्वास में अरादना प्रार्तना में बढ़ते जाओगे वैसे वैसे आप परमेशर के और नजदीक आते जाओगे जैसे जैसे नजदीक आओगे तो प्रभू आपको और बरेगा, आपकी इच्छा को जानेगा, आपकी जुरुत्तों को पूरा करेगा, आपके मांगने से पहले ही आपको देगा, और आपको दूसरों के लिए इस्तमाल करेगा, क्योंकि देखो, जब तक हम अपना कुरूस न उठाएं, जब तक हम येशु के पीछे न जाएं, तो हमें अपने लिए मरना पड़ेगा, मतलब अपने अभिलाशव को मारना होगा, प्रभू के वचन के लिए समय निकालना होगा, आराधना के लिए समय निकालना होगा, प्रातना करनी होगी, और शैतान रोक सकता है, आलस डाल सकता है, लेकिन आपको शैतान के मुँपर क करारा तमाचा मारना है, प्रातना राधना करने के द्वारा, वचन पढ़ने के द्वारा, गल्ती हो कि कोई दिक्कत नी, दुबारा से वचन पढ़ो, दुबारा से राधना करो, दुबारा से प्रातना करो, लेकिन करो तो, करना जरूरी है, प्रभू देखे का, देख मेरी ब बल देकर आपकी उस कमजोरी को अपनी सामर्थ के दौर आपकी कमजोरी को परमेश्वर बलवान मना देगा, जिन बातों में आप कमजोर थे, आप प्रातना नहीं कर पा रहे थे, वचर नहीं पड़ पा रहे थे, आप प्रभू के वचर के साथ समय नहीं बिता पा रहे थे, अप प्रभू अपने प्रभू के साथ संगती नहीं कर पा रहे थे तो आप परमेश्वर आपकी उन कमजोरी के अंदर अपनी सामर्द को सिद करेगा और वो ही कमजोरी आपकी सामर्द बन जाएगी और वो ही चीज आप पवित्रताई सच्प्टा ही क्या नहीं कर पा रहे थे विश्वास में अद्बूत तरीके से चलना सामर्ती काम करना बड़े-बड़े काम करना चमतकार करना शुटकारी करना आत्मिता में बढ़ना वरतानों में बढ़ना अभिशेक में बढ़ना वच्चनों में बढ़ना समर्त में बनना प्रभू को कोछ है दों जानता हूं ना तेरी बल से ना तेरी शकती से मेरी आर्त्मा की द्वारा होगा तु कमजूर है ना तो क्यаф घ्र अब उससी समय श Bowl करना तमाचे मौजा टमार दो उसको कहना मेरा प्रबु मुझे आज मी माफ करता है और मैं विश्वास करता हूँ कि मैं दुबारा से पवित्रताई में चलने पाऊँगा मैं दुबारा से वचन पढ़ने पाऊँगा दुबारा से राधना करने पाऊँगा अगर कुछ काम नहीं हो पारने तो पवित्रात्म की मदद मागो पवित्रात्म आपकी मदद करेगा प्रभू का आत्मा है वो जो मनुष्य से नहीं हो सकता हूँ प्रभू की आत्मा के द्वारा हो सकता है लेकिन बात यह है कि हम अपने एड़ी चोटी का जोर नहीं लगाना, आपने दिमाग नहीं लगाना, जो काम नहीं हो रहे है, पवित्रात्म की मदद मागनी है, अपने आपको प्रभु के आतों में सौपना है, अपना युद्ध खुद नहीं लड़ना है, नहीं हो पारा प् बेबीचार हो सकता है, देगे चीज के दुवारा तेरा समय खराब हो सकता है, लेकिन आपको उसी समय रुकना होगा, जब रभु का आत्मा आपको मन में बिक्चैन करे, आपको रुकना होगा, नहीं तो शेतान को मुगा देने वाली बात है, तो मेरे भाई और बेरों ये तर किसे मिल पाती है, संगती में ही हम उन गहरी बातों को प्रकाष्णों को बड़े-बड़े अनुभव को जान पाते हैं, जो प्रभु के लोगों ने लिये हैं, जो वचन के द्वारा में सिखाए जाते हैं, तो ही हम उन गहरी-गहरी बातों को समझ पाएंगे, ताकि आगे आने वाली समस्या है, मुसीवत परिशानियों का हम सामना कर सके, संगती में यही बाते सिखाई जाती है, संगती में हमारी परिपूरता पूरी तरीके से हो सकती है, संगती में हम बहुत कुछ सीख सकते हैं, ताकि अपनी खुद की समस्या, अपनी घर की समस्या, वरां दूसर ही में जा सकते हैं संगति में जब आंएगे ना अब और रिया जिर्वा रहलें के साकल लिए नहीं सीखने के लिए तो मेरे भाई और बैनों ये तरीका है पवित्रताइस अच्छाई खराई में बढ़ने का ये एक शुरुवात है आप शुरुवात करो जब आत्मा आपके उपर आएगा तो आपको स्वेम सिक लाएगा तो अब रभाशे आप सभी को चैम से कि